गुद इवनिंग और वेल्कम बाई यदि आप किसी स्कूल में आज विद टीचर अपलाई करने के लिए जा रहे हैं और आपका आपके स्कूल में पहला दिन है जॉइनिंग होगी सेलेक्शन होगी आपको एक्स्पीरियंस है तो वेलेंगों पट यदि आपको एक्स्पीरिय भी लग रहा होगा वो भी होना लाजमी है बिकर स्कूल नया स्टाफ नया बच्चे नया वरीधिंग इस न्यू तो डोंट वरी मैं आपको इस वीडियो में कुछ एक बातें आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ आप कैसे अपने फर्स्ट डे को मानेज करके चले तो देन इंटर्द्यूज यरशिल्फ इंटर्डूर स्टूलिंट अप अपने बच्चो के सामने अपना इंटर्ड़क्शन दे बिकरस ताकी बच्चो को आपके बारे में थोड़ी इंप्रमेशन मिले आपको बहुत जदा डिटेयल में नहीं अपने बारे मताना बट इतना की बच्चों को भी पता चले आपका introduction बच्चों के लिए बहुत जादा important है उसे students, देखे students के और teacher के वीचे में एक अच्छी bonding का होना बहुत जरूरी, एक अच्छी relationship maintained होनी बहुत जादा जरूरी है, तो क्योंकि आप नहीं है तो बच्चों को आपके बारे में पता चलेगा जब आप अपना एक beautiful सा introduction with a beautiful opening quote आप बच्चों के सामने देंगे second thing, let the students introduce themselves, उसके बादा बच्चों के बारे में जानिए, बच्चों का one by one introduction लीजिए, थोड़ा थोड़ा बच्चों के आपका introduction complete हो गया है then you discuss some rules and regulations related to the class related to the school थोड़ा सा आप बच्चों के साथ में discuss करें, उनको थोड़े से rules and regulations first day ही बताना बेहर ज़रूरी है, ताकि first day से discipline class में आपके जो students है वो बना के रखें, तो थोड़ा सा आप उनको rules and regulations से वाकिफ कीजिए, third and very important thing जो आप बच्चों को बताएंगे आप जो subject लेने जा रही है English, Hindi, Math Geography, SST, 4 BXY जड़ा आप subject पढाने जा रही है उससे related questions आप बच्चों से पूचिए and let the problems come from them, उनकी साथ से problems आने दीजिए, जैसे कुछ questions आप पूच सकते हैं, what is your which is your favorite subject why do we like social study most why don't you like maths तो इस सरे से आप अपने subject पढाएंगे like आप Hindi पढाने जा रही है बहुत से बच्चे हिंदी को लाइक नहीं करते हैं, बहुत बच्चे लाइक करते हैं तो आप बच्चों को अपने subject की importance बताईए जैसे कुछ बच्चे हिंदी लाइक नहीं करते हैं, तो why Hindi is important for us why do we study this subject उससे आपको एक base बनाना है और बच्चों की अंदर ये चीज आपने डालनी है कि वो subject important क्यूं है, हम क्या अफालतों पर ये पढ़ रहे हैं, उसकी importance क्या है, हम क्यों उसको study कर रहे हैं, तो first day आपने ये काम करना है, आप जो भी subject बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं, आप पहले उसकी importance बच्चों को बताईए उसका बच्चों को use बताईए हमें इसे क्यों पढ़ना चाहिए उसके बारे में आप first day बच्चों से discuss करें हैं, तो ये था उसके बाद अगर time बच्चता है, तो discuss the syllabus, बच्चों के साथ में आप अपना syllabus discuss कीजिए, उसके बारे में आप उनको detail दीजिए, तो first day आप ये कीजिए, बच्चों का अपना interaction, बच्चों का interaction, अपने subject की importance जो आप बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं, और class से related rules and regulations और आप syllabus discuss करें, तो इससे बहुत अच्छी bonding बनेगी, आपका एक अच्छा impression चाहेगा बच्चों में और be on time because आपका first day वैसे तो हमेशा ही रहना चाहिए, but be on time be easy and comfortable एकदम easy, easy going और बहुत comfortable और confidence के साथ में आप अपना first day निकालिए, फिर देखिए आप कितने अच्छे से अपना पहला दिन manage कर लेते हैं आपको करना नहीं है, don't be negative, बच्चों के सामने कोई भी negative बात आपको नहीं करनी है या कोई ऐसी बात जिससे आपको कोई weak point बच्चों के सामने जाता है इस चीज का आपने बच्चों से चीजे शेर करने के साथ में बहुत ध्यार रगना है तो उमीद करती हूँ आपके लिए वीडियो यूसफुल होगा मिलते हैं नेक्स यूसूर वीडियो में बठा जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा वीडियो पसंद आती है लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा और बने रहे हैं मेरे साथ थाइंक्यू सो मच पूर वाचिंग दिस वीडियो तेक्यर अफियो से लिए